इस साल होने वाले विधानसभा चुनाव में मध्य प्रदेश कांग्रेस का और नेतृत्व दोनों ही तय हैं। आला कमान भी कमलनाथ के चेहरे को लेकर भरोसा जता चुका है तो कांग्रेस कार्यकर्ता भी कमलनाथ के साथ दिखाई दे रहे हैं। लेकिन राजनीतिक गलियारों में अब इस बात की चर्चा भी शुरू हो गई है कि आखिर कमलनाथ के बाद कांग्रेस की कमान किसके हाथ में होगी, आखिर कौन होगा कांग्रेस का अगला चेहरा। वहीं सूत्रों की माने तो कांग्रेस आला कमान का पूरा फोकस कांग्रेस के युवा नेताओं पर है। इन चेहरों की बात की जाए तो एक है इंदौर के राव से कांग्रेस विधायक जीतू पटवारी, वहीं दूसरे चेहरे की बात की जाए तो रावगढ़ से विधायक और दिग्विजय सिंह के पुत्र जयवर्धन सिंह। वहीं इन दोनों नेताओं की बात की जाए तो कहीं ना कहीं जीतू पटवारी इस दौड़ में आगे चल रहे हैं, लेकिन जयवर्धन सिंह दिग्विजय सिंह के बेटे हैं। ऐसे में कांग्रेस में दिग्विजय सिंह की हर बात मानी जाती है और दिग्विजय सिंह 10 साल तक मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। वहीं जीतू पटवारी की बात की जाए तो कांग्रेस में सबसे ज़्यादा कोई नेता एक्टिव है तो वह है जीतू पटवारी। मौजूदा हालत में जीतू पटवारी तेजी से उभरते हुए नेता के रूप में देखे जा सकते हैं। वहीं कई लोग जीतू पटवारी को सिंधिया के बैकअप के रूप में देख रहे हैं।